आखिर कब तक मेरे जीवन में ऐसे ही दुख आते रहेंगे? अब तो मैं अपने माता पिता के लिए भी बोझ बन चुकी हूँ। तभी साक्षी अपने छोटे से घर में आती है, जहाँ साक्षी के गरीब माता पिता हरिया उर्मिला एक चारपाई पर बैठे थे।
आ गई तू? मिला कोई काम तुझे?
पिताजी, मैं पढ़ी लिखी हूँ, मैं गाँव में मजदूरी कैसे कर सकती हूँ? मुझे टीचर की नौकरी तो मिल रही है ना, मुझे वही करने दीजिए।
तेरी टीचर की नौकरी के लिए स्कूल वाले हमसे दो लाख रुपए मांग रहे हैं। तब जाकर तुझे टीचर की नौकरी मिलेगी। यहाँ दो समय का खाना भी हमें बड़ी मुश्किल से नसीब होता है। हम दो लाख रुपए कहाँ से लाएँगे?
साक्षी ने हाल ही में अपनी डीएड बीएड की पढ़ाई पूरी की थी। उसके माता पिता बड़ी ही गरीबी में अपना जीवन बिता रहे थे। हरिया उसी गाँव मदनपुर में दूसरों के खेतों में दो सौ रुपए रोज की मजदूरी करता था। साक्षी ने बड़े संघर्ष के बाद स्कॉलरशिप पास करके अपनी पढ़ाई की थी। अब उसे नौकरी के लिए दो लाख रुपए लग रहे थे। पता नहीं कब तक ये साक्षी हम पर बोझ बनी रहेगी। गरीबी की वजह से साक्षी की अब तक कहीं शादी नहीं हो रही थी। साक्षी रोज गाँव में काम की तलाश में जाती थी, क्योंकि उसका पिता ही उसे काम करके पैसे कमाने के लिए मजबूर कर रहा था। एक दिन साक्षी शहर किसी काम से आती है। वहाँ वो एक स्कूल के पास आती है, जहाँ बाहर एक बोर्ड पर लिखा था कि इस स्कूल में कॉन्ट्रैक्ट बेस के ऊपर टीचर की वैकेंसी खाली है। यहाँ टीचर की वैकेंसी है। तभी साक्षी स्कूल के अंदर आती है और प्रिंसिपल के ऑफ़िस में आकर प्रिंसिपल को अपनी डिग्री और काबिलियत बताती है।
साक्षी जी, मैं आपको इस स्कूल में कॉन्ट्रैक्ट बेस पर टीचर की नौकरी देता हूँ। आपको यहाँ बारहवीं क्लास के स्टूडेंट्स को पढ़ाना होगा। हम महीने के आपको पाँच हज़ार रुपये दिया करेंगे। जब इस स्कूल में परमानेंट कोई टीचर आ जाएगा तो हम आपको निकाल देंगे।
जी सर, कोई इशू नहीं। प्रिंसिपल साक्षी को कल से ड्यूटी ज्वाइन करने को कह देता है। अगले दिन साक्षी पुराने कपड़े पहनकर शहर के उसी बड़े से स्कूल में आती है और बारहवीं क्लास में जाती है, जहाँ कई सारे स्टूडेंट थे।
अरे ये कौन आ गई क्लास में?
उतने में प्रिंसिपल क्लास में आते हैं।
स्टूडेंट्स, ये साक्षी जी हैं आपकी नई क्लास टीचर। अब जब तक इस क्लास के लिए नए टीचर नहीं आ जाते, तब तक साक्षी टीचर ही पढ़ाएँगी।
ये सुनकर सब स्टूडेंट्स दंग रह जाते हैं। तभी क्लास में बैठी दो लड़कियाँ रिया और पायल आपस में बातें करते हैं। पायल, ये साक्षी मैडम तो कैसी रास्ते की भिखारी लग रही है। हाँ पता नहीं कैसे इन्हें टीचर की नौकरी मिल गई। सब साक्षी का गरीब अवतार देखकर तरह तरह की बातें करने लगते हैं। बस क्लास की लास्ट बेंच पर बैठा महेश अपना सर नीचे किए अकेला खामोश बैठा था। तभी साक्षी सभी को लेक्चर देने लगती है। सबका ध्यान साक्षी की ओर था। बस महेश अकेला पीछे नीचे सर किए खामोश बैठा था। तभी साक्षी की नज़र उस पर पड़ती है। महेश, ध्यान किधर है तुम्हारा? खड़े रहो और बोर्ड पर जो क्वेश्चन लिखा है उसका आंसर बताओ मुझे। महेश सवाल पढ़कर चुपचाप खड़ा रहा। जवाब दो महेश।
मैम, ये महेश पढ़ाई में एकदम ज़ीरो है, इसे कुछ नहीं आता। <laughs>
हाँ टीचर जी, ये महेश पिछले चार सालों से बारहवीं क्लास में है। ये चार सालों से फेल होता आ रहा है। <laughs>
हाँ टीचर जी, हम आठवीं क्लास में थे ना, तब ये महेश बारहवीं क्लास में आया था। तब से लगातार ये चार साल से फेल होता आ रहा है और अब तक ये इसी क्लास में है। <laughs> मुझे तो लगता है ये महेश बूढ़ा भी बारहवीं क्लास में ही होगा। <laughs> ये सब सुनकर महेश की आँखों में आँसू आ जाते हैं। चुप हो जाओ सबके सब, ऐसे किसी की मजबूरी पर हंसना नहीं चाहिए। शाम का समय, सारे स्टूडेंट्स क्लास से बाहर चले जाते हैं, तभी साक्षी अकेले महेश को क्लास में रोकती है। महेश, तुम पढ़ाई में इतने कमज़ोर क्यों हो? तुम्हारा पढ़ाई में मन नहीं लगता क्या?
टीचर जी, मैं हमेशा पढ़ाई में पूरा ध्यान लगाता हूँ, पर मुझे कुछ समझ में नहीं आता।
महेश, तुम दुखी मत हो। अब मैं जैसा कहती हूँ तुम वैसे पढ़ाई करो। अगर तुमने मेरे बताए तरीके को फॉलो किया तो देखना, इस साल तुम बारहवीं क्लास में सबसे फ़र्स्ट आओगे। मैं रोज स्कूल छूटने के बाद एक घंटा तुम्हारी एक्स्ट्रा क्लास लिया करूँगी यहाँ और तुम्हें अच्छे से सब समझाऊँगी, ओके? उसके बाद अगले दिन से साक्षी अपनी क्लास के सभी स्टूडेंट्स को बड़ी लगन से पढ़ाने लगी और स्कूल छूटने के बाद एक घंटा महेश की अलग से क्लास लेने लगी। इसी तरह दिन प्रतिदिन बीतने लगे। एक शाम साक्षी अकेले महेश को क्लास में पढ़ा रही थी।
मैम, आप मेरे घर आकर मुझे पढ़ाया करिए ना, आप बहुत अच्छा पढ़ाते हो।
ठीक है महेश। अगले दिन साक्षी उसी शहर में महेश के बड़े से घर में जाकर उसे पढ़ाने लगती है। महेश का घर बहुत बड़ा था। वो अपने माता पिता कुलदीप मीनाक्षी के साथ रहता है। कुलदीप बहुत अमीर था। एक शाम साक्षी महेश को उसके कमरे में पढ़ा रही थी। तभी महेश मुस्कुराती नज़रों से साक्षी को देखने लगता है।
साक्षी मैम कितनी खूबसूरत है ना?
क्या हुआ महेश, ऐसे क्या देख रहे हो?
हाँ मैम, आपकी अब तक शादी क्यों नहीं हुई?
अब <laughs> अब तक कोई मिला ही नहीं ऐसा जिससे मेरी शादी हो।
अगर मैम मेरी पत्नी होती तो मेरा तो जीवन ही संवर जाता।
फिर क्या था, महेश दिल ही दिल में करने लगता है साक्षी से प्यार। उसके बाद दिन प्रतिदिन बीतने लगे और महेश के दिल में साक्षी के लिए प्यार बढ़ता ही चला गया। अब वो साक्षी के सामने रोज रोज नए कपड़े पहनकर आने लगा और वो रोज रोज साक्षी को गिफ्ट भी देने लगा। एक दिन महेश अपने घर में साक्षी को देखकर मुस्कुरा रहा था।
आज मौका है, साक्षी मैम को प्रपोज कर देता हूँ।
साक्षी मैम, मुझे आपसे प्यार हो गया है। I love you Sakshi ma'am.
ये सुनकर साक्षी के होश उड़ जाते हैं। क्या महेश, ये क्या बकवास कर रहे हो तुम?
हाँ मैम, मैं सच कह रहा हूँ। इतने दिनों से आपका साथ, आपके दिल में मेरे लिए इतनी परवाह, मुझे पढ़ाने की आपकी लगन, ये सब देखकर मैं आपका आशिक बन चुका हूँ मैम। मुझसे शादी कर लीजिए मैम, मैं आपके बिना नहीं रह सकूँगा।
महेश, तुम पागल हो गए हो, मुझे नहीं पढ़ाना तुम्हें। साक्षी वहाँ से चली जाती है और अपने घर आकर अपने कमरे में आती है।
महेश, ये सब कैसे सोचने लगा मेरे बारे में? अब क्या करूँ? अगर मैं फिर से महेश के सामने गई तो वो मुझे देखकर और पागल हो जाएगा। और अगर उसने कुछ गलत कदम उठा लिया तो? नहीं नहीं, मुझे अपने आप को रोकना होगा। मैं कल से स्कूल जाना ही बंद कर देती हूँ। तभी साक्षी को प्रिंसिपल का फ़ोन आता है।
हेलो साक्षी जी, हमें बारहवीं क्लास के लिए नए टीचर मिल गए हैं तो आप कल से स्कूल मत आना।
प्रिंसिपल कॉल कट कर देते हैं। चलो अच्छा ही हुआ कि प्रिंसिपल सर ने मुझे खुद ही स्कूल आने से मना कर दिया। अगले दिन महेश स्कूल आता है तो वो अपने नए टीचर को देखकर दंग रह जाता है। तब उसे पता चलता है कि साक्षी को स्कूल से निकाल दिया गया।
क्या मेरी साक्षी को स्कूल से निकाल दिया?
तभी महेश अपने पिता कुलदीप के पास जाता है, जिसकी सिफारिश पर प्रिंसिपल साक्षी को परमानेंट अपने स्कूल में टीचर की नौकरी दे देता है। जब साक्षी को महेश के पिता की बात पता चलती है कि उसके पिता ने ही उसे नौकरी पर लगाए है तो साक्षी स्कूल में आकर नौकरी करने से इनकार कर देती है।
क्यों मैम, आप ये नौकरी क्यों नहीं करना चाहते हो?
हाँ साक्षी बिटिया, तुझे परमानेंट नौकरी मिल रही है। तू ये नौकरी करने से मना क्यों कर रही है? बिटिया, तू तो जानती है ना, हम कितनी गरीबी में अपना जीवन बिता रहे हैं। तेरी इस नौकरी से हमारी गरीबी दूर हो जाएगी। हमें तो दो समय का खाना भी बड़ी मुश्किल से नसीब होता है।
पिताजी, ये महेश मुझसे प्यार करने लगा है, ये मेरा दीवाना बन चुका है। अगर मैं इसे स्कूल में रही तो महेश मेरे पीछे पागल हो जाएगा और फिर ना ये पढ़ाई पर ध्यान देगा ना अपनी ज़िंदगी पर। मैं अपनी वजह से किसी की ज़िंदगी बर्बाद नहीं करना चाहती पिताजी। ये सुनकर सबके होश उड़ जाते हैं।
क्या साक्षी मैम, आप मेरी ज़िंदगी बनाने के लिए अपनी नौकरी छोड़ रहे हो? मुझे माफ़ कर दीजिए साक्षी मैम, मैं आपको वचन देता हूँ कि मैं आपसे प्यार करना छोड़ दूँगा और अपनी पढ़ाई पर ध्यान दूँगा। आप मेरी वजह से अपनी ज़िंदगी मत बर्बाद कीजिए।
उसके बाद महेश साक्षी का पीछा हमेशा के लिए छोड़कर अपनी पढ़ाई पर ध्यान देने लगा और साक्षी अपनी नौकरी करके खुशी खुशी अपना जीवन बिताने लगी। साक्षी को नौकरी भी मिल गई और महेश को अच्छी टीचर भी। तभी कुछ ही महीनों बाद महेश बारहवीं में नंबर एक से पास हो जाता है। रात के साढ़े ग्यारह बज रहे थे। अरविंद की पत्नी शालिनी उसके बगल में लेटी हुई थी। अरविंद अपनी पत्नी की जुल्फों से खेल रहा था और उसे कह रहा था,
जानती हो शालिनी, तुम्हारी जुल्फों को देखकर मेरा मन क्या करता है?
क्या?
मैं तुम्हारी इन काली घनी जुल्फों में कहीं खो जाऊँ और किसी को भी ना मिलूं।
अच्छा जी। <laughs> अगर तुम खो जाओगे तो मेरा क्या होगा? हम्म? तुम्हारे बिना मेरी हालत तो जल बिन मछली की तरह हो जाएगी। शालिनी अपनी बात कही रही थी तभी अरविंद के फ़ोन की घंटी बजी। अरविंद ने फ़ोन उठाया। उधर से एक लड़की की आवाज़ आई, मिसिंग यू बेबी, क्या कर रहे हो? आओ ना, तुम्हारी बहुत याद आ रही है। इतनी रात को किसका फ़ोन है? अपनी पत्नी शालिनी की बातों को सुनकर अरविंद थोड़ा घबरा गया और उसने फ़ोन के स्पीकर को अपने हाथों से ढका और उससे कहा
अब ऑफ़िस से है।
ये तुम्हारे ऑफ़िस वालों को रात को भी चैन नहीं है।
अब धीरे बोलो शालिनी, किसी ने सुन लिया तो।
उधर फ़ोन के दूसरे साइड से फिर से आवाज़ आई, अरविंद, क्या हुआ बेबी? तुमने मेरी बातों का जवाब नहीं दिया। नाराज़ हो क्या? आओ ना मेरे पास, मैं तुम्हारी सारी नाराज़गी दूर कर दूँगी। इतना प्यार करूँगी, इतना प्यार करूँगी कि तुम थक जाओ। अरविंद बिस्तर से उठा और ड्राइंग रूम में आ गया। उसने फ़ोन को अपने कान से लगाया और कहा,
कहाँ हो नंदिनी?
तुम्हारे दिल में और कहा?
वो तो हमेशा ही हो, लेकिन इतनी रात को।
अब अपने पति से बात करने के लिए क्या रात क्या दिन?
हाँ वो तो ठीक है, लेकिन अभी भी समाज की नज़रों में तुम मेरी बीवी नहीं हो ना।
तो क्या हुआ? समाज का क्या करना? मंदिर में हमने सात फेरे लिए हैं ना तो फिर समाज के सर्टिफिकेट की क्या ज़रूरत है?
हाँ ये भी सही है, लेकिन तुम्हें तो पता है ना।
अरविंद की बातों को सुनकर नंदिनी थोड़ा चिढ़कर बोली हाँ हाँ पता है पता है। घर में तुम्हारी वो गंवार बीवी है जिससे तुम बिल्कुल शादी नहीं करना चाहते थे, लेकिन घर वालों के दबाव में तुम्हें करनी पड़ी।
हाँ नंदिनी।
अरे तो फिर तलाक दे दो ना उसे। शादी करने का शुभ मुहूर्त होता है, तलाक देने का नहीं। जल्दी से उसे तलाक दो और ऑफिशियली मेरे बन जाओ।
हाँ ओके बाबा, जल्दी तुम्हें गुड न्यूज़ दूँगा।
कितने दिनों से एक ही बात कह रहे हो, लेकिन करते नहीं हो। सुनो, कल सुबह की फ़्लाइट से बैंगलोर आ जाओ, नहीं तो मैं तुम्हारे पास आ जाऊँगी। अगले दिन सुबह सुबह ही अरविंद फ़्लाइट लेकर बैंगलोर पहुँच गया। एयरपोर्ट पर ही नंदिनी उसका इंतज़ार कर रही थी। जैसे वो एयरपोर्ट से आया, नंदिनी दौड़कर उसके पास गई और उसे गले से लगा लिया। ओ माय लव <laughs> जितना सुकून तुम्हारे गले लगने में है ना, उतना तो कहीं नहीं। I missed you so much my love I love you I love you I love you
I love you to अब क्या सारी मोहब्बत यहीं एयरपोर्ट पर ही कर लोगी या घर के लिए भी कुछ बचा कर रखोगी?
अरे, क्या करूँ? तुमको देखकर कंट्रोल ही नहीं होता ना। उसके बाद दोनों कार में बैठकर नंदिनी के घर की ओर निकल गए। पूरे चार दिन अरविंद अपनी पत्नी से झूठ बोलकर नंदिनी के साथ रहा और चार दिन दोनों खोए रहे एक दूसरे में। चार दिन के बाद, क्या यार, एक दो दिन और रुक जाओ ना।
काश के रोक सकता, जाना होगा। वैसे मेरा मन तो बिल्कुल भी जाने का नहीं है।
तो फिर मन की सुनो ना।
हाँ अब मन की ही तो सुनना है और तुम्हें ऑफिशियली अपने घर लाना है, शालिनी को तलाक देकर।
ओह वाह I am very happy. कब दे रहे हो उसे तलाक?
जल्द ही।
अरविंद नंदिनी के घर से निकला और कैब में बैठकर एयरपोर्ट की ओर जाने लगा। बीस मिनट बाद उसके फ़ोन की घंटी बजी। फ़ोन की स्क्रीन पर सुगंधा लिखा आ रहा था। उसने फ़ोन उठाया। कैसे हो sweetheart? Missing you a lot. Please आ जाओ ना।
अब अभी?
हाँ अभी अभी के अभी।
अब ठीक है, बालकनी में आओ और नीचे देखो।
सुगंधा जैसे ही अपनी बालकनी में आई और नीचे देखा तो अरविंद को देखकर चौंक गई। अरविंद ने उसे मुस्कुराते हुए देखा और लिफ्ट से उसके घर पहुँचा। सुगंधा ने उसे गले लगा लिया।
क्यों, कैसा लगा सरप्राइज़?
बाय गॉड, ज़बरदस्त लगा। मैं तो सोच भी नहीं सकती थी कि कुछ देर बाद तुम मेरी बाहों के घेरे में होगे।
वैसे कब आए बैंगलोर?
आज ही आया हूँ और एयरपोर्ट से सीधा तुम्हारे पास।
So sweet, I love you Arvind.
I love you too Sugandha.
Arvind एक बहुत ही अय्याश बदमाश किस्म का आदमी था। उसने तीन तीन शादियाँ की थी और उसकी तीनों बीवियों को ये पता नहीं था। वो तीनों की तीनों को पिछले कई महीनों से धोखा दे रहा था, लेकिन वो कहते हैं ना कि पाप का घड़ा एक दिन भरता ही है। एक दिन की बात है, सुबह का समय था। अरविंद वॉशरूम में था। उसकी पहली पत्नी शालिनी किचन में खाना बना रही थी। तभी अरविंद के फ़ोन की घंटी बजी। वैसे तो वो हमेशा अपना फ़ोन लेकर वॉशरूम में जाता था, लेकिन उस दिन भूल गया था। फ़ोन लगातार बज रहा था तो शालिनी ने फ़ोन उठा लिया। हेलो हेलो, कौन बोल रहा है? हेलो? लेकिन दूसरी ओर से कोई आवाज़ नहीं आई। क्या मज़ाक है, बात नहीं करना है तो कॉल क्यों कर रहे हो? ये कहकर शालिनी ने फ़ोन रख दिया। कुछ देर बाद फ़ोन फिर से बज उठा। हेलो, आप कौन बोल रही हैं? मैं शालिनी। अरे नंदिनी, तुम हो क्या? अब हाँ मैं। अरे मैं शालिनी हूँ। शालिनी? अरे बाप रे, कितने दिनों बाद तुमने फ़ोन किया है। तू तो मुझे भूल ही गई है। अरे नहीं, ऐसा नहीं है, वो तुम्हारा नंबर मिस हो गया था। पर तुझे मेरे हस्बैंड का नंबर कहाँ से मिला? नंदिनी ये सुनकर चौंक गई। हस्बैंड? हाँ, ये तो मेरे हस्बैंड अरविंद का नंबर है। अरविंद तुम्हारा हस्बैंड है? हाँ, तू जानती है क्या उन्हें? अरे नहीं, वो क्या है ना, मैं तुम्हारी शादी के समय देश से बाहर थी तो आ नहीं सकी थी, लेकिन अब आऊँगी, तू एड्रेस सेंड कर। ठीक है, मैं अपने नंबर से करती हूँ तुम्हें, ये तो अरविंद का नंबर है, वो वॉशरूम में है। शालिनी ने ये कहकर फ़ोन रख दिया। नंदिनी शालिनी की मौसेरी बहन थी। शालिनी से बात करके नंदिनी का दिमाग घूम गया। शालिनी अरविंद की वाइफ है, पर वो तो कहता है कि उसकी वाइफ गंवार है, ज़बरदस्ती शादी हुई है उसकी। पर शालिनी तो अच्छी खासी पढ़ी लिखी और मॉडर्न है, मतलब कुछ तो पक रहा है। अरविंद झूठ बोल रहा है, लेकिन क्यों? इसका पता तो वहीं जाकर लगेगा। कुछ देर बाद नंदिनी के नंबर पर शालिनी का एड्रेस आ गया। उसने अगले दिन ही उसके घर जाने का प्लान बनाया। जब वो एयरपोर्ट पर फ़्लाइट का वेट कर रही थी, तभी उसकी नज़र सुगंधा पर गई। अरे सुगंधा, तू यहाँ बैंगलोर में? Nandini, what a pleasant surprise, कितने दिन बाद हम मिल रहे हैं। तू बैंगलोर कब आई? मैं तो यहीं रहती हूँ। अरे मेरा भी तो यहीं ट्रांसफ़र हो गया है। बता, एक ही शहर में रहते हुए दो बहनें मिल नहीं पा रही हैं। सच कहूँ तो मैंने तेरा नंबर बहुत ट्राई किया, लेकिन हमेशा आउट ऑफ़ ऑर्डर आता था। ओहो, अरे मेरा नंबर बदल गया है। वैसे तू कहाँ जा रही है? हैदराबाद। अरे मैं भी वहीं जा रही हूँ कुछ पता करने। पता करने, लेकिन क्या? तब नंदिनी ने सारी बातें उसे बताई। अरे क्या नाम बताया तूने उसका? अरविंद। अब कोई फ़ोटो है क्या उसकी तेरे पास? हाँ है ना। सुगंधा ने जैसे ही अरविंद की तस्वीर देखी, उसका चेहरा गुस्से से तमतमा गया। ओ माय गॉड, ये तो बहुत बड़ा फ्रॉड है। मुझे भी इस पर कुछ दिनों से शक हो रहा था और मैं भी इसकी असलियत का पता लगाने ही हैदराबाद जा रही थी। सुगंधा, ये आदमी तो बहुत शातिर है। हम तीनों मौसेरी बहनों को ठग रहा है, लेकिन अब इसकी पोल खुलेगी। हैदराबाद प्लेन के लैंड होने के तुरंत बाद वो पुलिस स्टेशन गए और इंस्पेक्टर मालती को सारी बातें बताई। इंस्पेक्टर मालती ने उनकी मदद का वादा किया और उनके साथ ही अरविंद के घर जा पहुँची। दरवाज़ा शालिनी ने खोला।
दरवाजे पर अपनी दोनों बहनों को देखकर वो चौंक गई। ओह तेरी, आज तो मज़ा ही आ गया। तुम दोनों एक साथ मेरे घर। इसे कहते हैं सरप्राइज़। अरविंद, देखो कौन आए हैं। तुम हमेशा पूछा करते थे ना अपनी सालियों के बारे में। अरविंद जैसे ही बाहर आया और उसने सुगंधा और नंदिनी को देखा तो उसके पसीने छूट गए। वो धम्म से सोफे पर बैठ गया। क्या हुआ जी? तबीयत तो ठीक है ना? ये आप पसीने पसीने क्यों हो रहे हैं? बोलो अरविंद, जीजा जी, चुप क्यों हो? बोलो, क्यों हो रहे हो पसीने पसीने? हाँ अरविंद जीजा जी, बोलिए ना, मुँह पर ताला क्यों लगा रखा है? बोलिए, सच सच बोलिए कि आप कितने ढीले कैरेक्टर के आदमी हैं। आप तीन तीन बहनों को एक साथ धोखा दे रहे हैं, तीनों के साथ गुलछर्रे उड़ा रहे थे। ये ये क्या कह रही हो सुगंधा? तब सुगंधा और नंदिनी ने सारी बातें उसे बताई। उनकी बातों को सुनकर शालिनी ने एक जोरदार तमाचा अरविंद को मारा।
शालिनी, मैं तुम्हारा पति हूँ।
चुप चुप करो, नहीं तो मार मार के मुँह तोड़ दूँगी। तुम हम तीनों बहनों को धोखा दे रहे थे। हम तीनों से शादी की तुमने। तुम्हारी असलियत तो कभी सामने नहीं आती अगर हम तीनों बहनें नहीं होती। तुम्हें तो अभी के अभी पुलिस के हवाले करना चाहिए। तभी इंस्पेक्टर मालती अंदर आई और उन्होंने कहा कि पुलिस आ चुकी है। अब इस गुनहगार को जेल की सलाखों के पीछे जाना है। अरविंद को पांच साल की सजा हुई। उसे उसके किए की सजा मिल गई।